हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज हम कुछ स्टूडेंट्स जो Indian air force group C के रिटन एग्जामिनेशन को जस्ट अभी क्रैक किए हैं और साथ ही साथ दोस्तों आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स है आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों आप हमारे हमारे TELEGRAM ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो जहां से आपको regular updates Indian Air Force group C का रिगार्डिंग मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करें Indian Air Force group C के रिटन एग्जामिनेशन के बारे में, तो दोस्तों हाल ही में कुछ एयरफोर्स स्टेशन जैसे Amla एयरफोर्स स्टेशन और rajouri एयरफोर्स स्टेशन आपके दिल्ली का, जिन्होंने अपना रिजल्ट दोस्तों जारी कर दिया और कुछ स्टूडेंट्स ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्कोर किया है और साथ ही साथ उन्होंने रिटन एग्जामिनेशन को क्वालिफाई किया है। उन्हीं में से दोस्तों कुछ स्टूडेंट्स जो हमारे साथ हमारे इस यूट्यूब चैनल के थ्रू या फिर हमारे TELEGRAM चैनल के थ्रू हमसे जुड़े थे और उन्होंने एक अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए अपने रिजल्ट को क्रैक किया। उनके जैसे कि दोस्तों आपको मैं एक रिजल्ट दिखाता हूं, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। ये दोस्तों व्हाट्सअप का एक रिजल्ट है, आपको मैं इनका पूरा डिटेल्स नहीं दे सकता हूँ, इसलिए जो मैसेज है बेसिक मैसेज है आप उसी को देखिए। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि हेलो सर, मेरा एयरफोर्स, यहाँ पे मैं मिस उनसे गलत हो गया है, एयरफोर्स की जगह पे एयरपोर्ट कर दिया है। Group C online result tradesman net पर रिजल्ट में पास हो चुका हूँ। मीन्स कि जो हमने tradesman का रिजल्ट डाला था अपने ग्रुप में, इसमें इन्होंने क्वालिफाई किया है। इसके लिए इन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को बहुत बहुत आभारी कहा है, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं उनको। साथ ही उन्होंने कहा, पूछा है मुझसे कि सर मुझे बताएं कि अब मेरा कॉल लेटर कब आएगा तथा किस माध्यम से आएगा। तो दोस्तों जिन स्टूडेंट्स का रिजल्ट कल या परसों में आया है और जिन्होंने भी, अ, Indian Air Force group C का जो रिजल्ट कल आया है tradesman वगैरह का, जिन्होंने क्वालिफाई किया है, उनका दोस्तों जो नेक्स्ट स्किल टेस्ट के लिए जो उनका एडमिट कार्ड है दोस्तों, ये बाई पोस्ट उनके घर पे सेंड किया जाएगा। ये जो दोस्तों आपका एडमिट कार्ड है बाई पोस्ट आपके घर पे आएगा और इसको आने में कम से कम 10 से 15 दिन के अंदर अंदर ये आपका आपके घर पे आ जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों आपको कंटिन्यूअसली जो आपके नज़दीकी पोस्ट ऑफिस है जहां से आपका रिटन एग्जामिनेशन का लेटर आया था, वहां पे जाकर के कंटिन्यूअसली पता करते रहना है। दोस्तों जो आपका एडमिट कार्ड है उसी एड्रेस पे सेंड किया जाएगा, तो इस वजह से आप अपने पोस्ट ऑफिस में कंटिन्यूअसली पता करते रहेंगे। इसके बाद दोस्तों एक और स्टूडेंट है जिन्होंने यहाँ पे मैसेज किया है, इन्होंने अपना लिखा है कि I am Sandeep L D one nine six, इन्होंने अपना यहाँ पे रोल नंबर दिया है from Rajouri Delhi air force station. तो दोस्तों ये भी रिजल्ट कल ही जारी हुआ है, तो इसमें इनका जो रोल नंबर है दोस्तों ये रोल नंबर है और इन्होंने अपना रिजल्ट भेजा है और साथ ही साथ दोस्तों इन्होंने अपना स्क्रीनशॉट लेकर के भेजा है। आप यहाँ पे देख सकते हो जो इनका रोल नंबर है ये है एल डी वन नाइन्टी सिक्स, यानी एल डी सी का रोल नंबर है ये। और यहाँ पे आप देख सकते हो L D one ninety six Jai Singh Sandeep.
और इन्होंने अपना एक्नॉलेजमेंट कार्ड जो था दोस्तों ये भी भेजा है। इसमें से कुछ बेसिक डिटेल्स मैंने हाइड कर दी हैं ताकि आ, उनका जो पर्सनल डिटेल्स का उसको मैंने हाइड कर दिया है। लेकिन यहाँ पे यहाँ पे रोल नंबर देख सकते हो दोस्तों, जो रोल नंबर यहाँ पे मेंशन किया हुआ है वो L D one ninety six L D C post के लिए। तो दोस्तों इन स्टूडेंट्स को सबसे पहले मैं कांग्रेस करूँगा कि इन्होंने काफ़ी मेहनत की और काफ़ी अच्छे से इन एग्जाम्स को क्रैक कर लिया। साथ ही साथ दोस्तों अब इनका स्किल टेस्ट होने वाला है। तो स्किल टेस्ट के लिए दोस्तों आपको आप में से किसी भी स्टूडेंट्स का रिटन एग्जामिनेशन का रिजल्ट आया तो आप हमारे स्पेशली TELEGRAM ग्रुप के माध्यम से हमारे व्हाट्सअप पे जुड़ सकते हैं और वहाँ पे स्पेशली जिन स्टूडेंट्स का रिजल्ट आया है, फालतू कोई मैसेज नहीं और जिनका रिजल्ट आया है वो हमारे टेली व्हाट्सअप ग्रुप पे जुड़ सकते हैं और हमसे जो भी स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग स्पेशल टिप्स है हमसे ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि किन एयरफोर्स स्टेशंस का आपका रिजल्ट अभी नहीं आया है और किन का अभी आ गया है। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ की आपका जो चंडीगढ़ चंडीगढ़ एयरफोर्स स्टेशन का दोस्तों जो रिजल्ट है, चंडीगढ़ स्पेशल बता रहा हूँ मैं, चंडीगढ़ स्पेशल एयरफोर्स स्टेशन के लिए बता रहा हूँ कि मीन्स कि इस एयरफोर्स स्टेशन के लिए जिन स्टूडेंट्स ने भी अप्लाई किया था उनका दोस्तों रिजल्ट अभी जारी नहीं किया गया है। चंडीगढ़ एयरफोर्स स्टेशन ने दोस्तों अपने दो ट्रेड्स का पहला हो गया फायरमैन और दूसरा हो गया आपका एमटीएस। इसका दोस्तों रिटर्न एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट है दोस्तों जारी कर दिया है, बट इसमें भी कुछ कन्फ्यूजन है कि जो इसमें बहुत सारे विंग्स हैं, मीन्स की बहुत सारे डिवीजन है, जैसे बारह तेरह, तो इन सब में से बारह का रिजल्ट दोस्तों डिक्लेयर किया गया था केवल फायरमैन और एमटीएस का, बाकी ट्रेड्स का रिजल्ट इसके जारी नहीं किए गए हैं। दूसरे नंबर पर दोस्तों आपका आता है पालम एयरफोर्स स्टेशन। ये काफ़ी चर्चा में रहा है और मेरे कमेंट सेक्शन में सबसे ज़्यादा इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो पालम एयरफोर्स स्टेशन दोस्तों जो कि इसका एग्जाम चार सितंबर को हुआ था एलडीसी पोस्ट के लिए, दोस्तों इसका अभी रिजल्ट नहीं आया है, अभी इसका रिजल्ट नहीं आया है। जब आपका रिजल्ट आएगा तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों Amla एयरफोर्स स्टेशन का रिजल्ट तो जारी कर दिया गया। साथ ही साथ आपका जो पठानकोट, तीसरे पे दोस्तों आपका पठानकोट एयरफोर्स स्टेशन के कुछ पोस्ट जैसे पेंटर का रिजल्ट जारी किया गया है, बाकी और किसी पोस्ट का रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। उसी तरह से दोस्तों Ambala air force station, Ambala air force station के रिजल्ट के बारे में थोड़ा सा बात कर देते हैं। तो अम्बाला एयरफोर्स स्टेशन का भी रिजल्ट दोस्तों अभी जारी नहीं किया गया है। तो इन एयरफोर्स स्टेशन के दोस्तों रिजल्ट नहीं आए हैं। और अगर आपने रजौरी दिल्ली के लिए अप्लाई किया था जिसका रिजल्ट कल आया है दोस्तों, तो आप उस रिजल्ट को अपने घर बैठे भी जान सकते हैं। उन्होंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड करवाया है जिसका कि आ, मैंने पिछले वीडियो में जिक्र किया था। वहाँ से दोस्तों आपका जो ये कॉन्टैक्ट नंबर आप, आपके पास अगर नहीं मिल पा रहा है तो आप हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ज्वाइन करके वहाँ से आप उस मैसेज को देख सकते हो, वहाँ से नंबर लेकर के आप कॉल कर सकते हो।
साथ ही साथ दोस्तों अब जिन स्टूडेंट्स के लिए अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया है उनके लिए भी एक अपडेट दे दूं मैं कि जो Indian Air Force group C admit card 1515 post वाली वैकेंसी के लिए अप्लाई किया गया था दोस्तों, उसका भी एडमिट कार्ड जारी होना शुरू हो गया है। मीन्स कि उसका भी एडमिट कार्ड जारी होना शुरू किया, मीन्स कि आ रहा है। मीन्स कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का एडमिट कार्ड बीच में नहीं आया था, बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशन का, लेकिन अब उनका एडमिट कार्ड है दोस्तों वो आ रहा है। उसके बाद दोस्तों दूसरी जो वैकेंसी थी आपकी 197 पोस्ट के लिए एक वैकेंसी आई थी बीच में, उसका भी दोस्तों आपका एडमिट कार्ड जारी किया जा रहा है। तो जिन स्टूडेंट्स ने इन दो वैकेंसी में, में अप्लाई किया था 1515 और 197, उनका दोस्तों एडमिट कार्ड है वो रिलीज किया जा रहा है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको सारी जानकारी समझ में आ गई होगी, और जानकारी समझ में आ गई तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो को दबा के लाइक ठोकिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सबसे पहले दोस्तों अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए तो आप हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, जिसका कि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।